युग का अर्थ है जोड़ना। तो तीसरे अध्याय में हम हमने देखा कर्म योग, भगवान arjun को कर्म योग बताते हैं। फिर चौथे अध्याय में देख हमने देखा कि arjun को भगवान ज्ञान योग बताते हैं, ज्ञान के द्वारा किस तरह कर्म के फल को आसक्त होकर के भगवान की सेवा करना है। और चौथे पांचवें अध्याय में दोबारा जब arjun को यह संशय हुआ कि जब चौथे अध्याय के अंत में भगवान बोलते हैं अज्ञान रूपी शस्त्र से अपने अज्ञान रूपी शस्त्र सारा जो चित्त है अपना वो उसको काट डालो और आ, युद्ध करो। तो अज्ञान रूपी शस्त्र से सारा उसने वो अपना ज्ञान जो है उसको काटना के लिए कह रहे हैं और युद्ध में युद्ध करने के लिए कह रहे हैं। तो जो arjun है वो अचंभित हो जाते हैं कि भगवान एक तरफ तो ज्ञान योग के बारे में कह रहे हैं, दूसरी दूसरी तरफ कह रहे हैं कि आप युद्ध करो। तो पांचवें अध्याय में फिर उनसे प्रश्न पूछते हैं कि भगवान मुझे एकम बताए, एक चीज एक चीज बताइए कि मुझे ज्ञान योग, मुझे संन्यास लेना है, कर्म को सन, कर्म त्याग करना है या युद्ध करना है। फिर फिर भगवान भगवान शुरू से ही एक ही चीज बता रहे हैं, बता रहे हैं ज्ञान से आप कर्म के फल को आप त्याग कीजिए। उसको दोबारा भगवान पांचवें अध्याय में कर्म योग को जो तीसरे अध्याय में उन्होंने बताया था उसको दोबारा वो बताते हैं कि किस तरह ज्ञान और ज्ञान योग और कर्म योग का समन्वय होता है। और अंत में पांचवें अध्याय के अंत में वो बताते हैं कि शांति सूत्र क्या है। शांति सूत्र का अर्थ है कि अगर आप ये तीन चीजें जान गए, भोक्ता राम यक तपसाम सर्वलोक महेश्वरम सुहृदय सर्वभूतानाम ज्ञात्वा शांति मृच्छति, यानी तीन चीजें हैं भगवान, अगर आप ये जान जाते हैं कि भगवान ही परम, भगवान ही सभी कर्मों के फल के भोक्ता हैं, तो आप आप खुद स्वयं, हम लोग खुद स्वयं जो है वो किसी भी फल के भोक्ता नहीं है, भगवान भोक्ता है। अगर ये हम जान गए। दूसरा मंत्र उन्होंने बताया सर्वलोक महेश्वरम, भगवान हर हर पूरे जगत के ईश्वर है, महेश्वर है, ठीक है, और कोई ईश्वर नहीं, सिर्फ सर्वे भगवान ही ईश्वर है। तीसरा चीज उन्होंने बताया कि सुहृदय सर्वभूतानां, यानी भगवान सबसे बड़े हितैषी हैं हमारे।
तो ये तीन चीज अगर हमें ज्ञात हो जाता है कि भगवान ही सब सब चीज के भोक्ता हैं, सब सब यज्ञ के भोक्ता भगवान है। दूसरा चीज, भगवान ही आ, सभी सर्वलोक महेश्वर है, सभी के ईश्वर स्वामी है। और तीसरा कि वो सभी के हितैषी हैं। अगर ये तीन चीजें हमें ज्ञात हो जाती हैं तो हम हमें स्वतः ही शांति मिल जाएगी, क्योंकि हम तो किसी भी चीज के स्वामी नहीं है, भगवान स्वामी है, वही भोक्ता है और उनसे बड़ा हितैषी हमारा कोई नहीं है। अगर हम ये जान गए कि हमारा कोई हितैषी है, जैसे कल मैंने एक उदाहरण से बताया था कि अगर हम अपने मित्र को, अगर हमें आ, ये पता चले कि हमारा मित्र जो है वो किसी बड़े ओहदे में कार्य करता है, तो हमें कोई भी चीज गल, अगर हम गलती भी करते हैं तो हमें ये आ, ये रहता है कि हमारा जो मित्र है वो हमारा सहयोग देगा। तो उसी तरह भगवान सबके हितैषी है। तो ये तीन जान, तीन चीजें जानने के पश्चात हमारे ये यही पूरे गीता का शांति सूत्र है। अब पांचवें अध्याय के जो अंतिम जो हमने वो वो अंतिम श्लोकों में भगवान ध्यान योग के बारे में थोड़ा चर्चा करते हैं। ध्यान योग यानी ध्यान के द्वारा भगवान से जुड़ने का योग को ध्यान योग बोलते हैं। तो ठीक है, तो आगे हम बढ़ते हैं योग। तो योग क्या है? योग मतलब जुड़ना। तो आ, हमारे मन में जब भी हम ये योग सुनते हैं, योग क्या है, तो कई तरह छवि हमारे ये कल्पना हमारे दिमाग में आता है कि योग क्या है। एक तरह का जो चित्र के माध्यम चित्र में देख रहे हैं कि एक योगी है जो अपने दृष्टि को मध्य में केंद्रित कर रहा है, एक तरह का ये योग हो गया। दूसरा ये जो दो लोग हैं वो अपने शरीर को संतुलित कर रहे हैं, ये भी ये ये भी हमारे मन में आता है कि ये भी इस तरह का भी योग होता है। ये जो एक तपस्या कर रहा है जिसमें आप देख रहे हैं कि अपने सर को वो जमीन के अंदर रखा हुआ है, ये भी एक योग की पद्धति है। आज आजकल हम ये देखते हैं योग योग जो है ये सबसे ज्यादा पूरे विश्व भर में प्रचलित है। भारत के दो चीजों का प्रचलन सबसे ज्यादा, एक है योग और दूसरा है कर्म, यानी कर्म। तो ये योग जो है वो बहुत प्रचलित है और आ, हम इसमें कुछ शारीरिक व्यायाम है, है ना? तो ये, ये ये हम देख सकते हैं कुछ शारीरिक व्यायाम कर रहे हैं। क्या ये योग है? क्या इसको हम योग कहते हैं? या इस तरह के कोई शारीरिक व्यायाम जहाँ पे संतुलन का कोई कार्य कार्य किया जा रहा हो, क्या ये योग है?
कई ऑफिसों में भी हम देखते हैं आज इस आज इस तरह का प्रयास किया जाता है योग के। कई किताबें भी लिखी जा रही हैं और सबसे ज्यादा इन चीजों पे आज के समय में किताबें लिखी जा रही हैं। ये कुछ किताबें हैं। तो अब हम समझते हैं योग है क्या। तो सबसे पहला भगवान बताते हैं, बोलते हैं श्री भगवानुवाच अनाश्रित कर्म फलम कार्य कर्म करोति य स सन्यासी च योगी च न निर्गणन चाक्रियः। श्री भगवान ने कहा, जो पुरुष अपने कर्म फल के प्रति अनासक्त है और जो अपने कर्तव्य का पालन करता है वही सन्यासी है और असली योगी है। वह नहीं जो न तो अग्नि जलाता है और न कर्म करता है। तो यहाँ भगवान क्या बताना चाह रहे हैं कि जो पुरुष अपने कर्म फल के प्रति अनासक्त है कर, और जो अपने कर्तव्य का पालन करता है वह सन्यासी और असली योगी है। यानी कि पूर्ण अष्टांग योग में, अष्टांग योग की संस्तुति यहाँ पे आ, बताएंगे कि जो कर्म फल से आसक्त है और आ, जो पूर्ण सन्यासी, पूर्ण सन्यासी का भगवान महाप्रभु चैतन्य ने बहुत अच्छा एक श्लोक दिया है शिक्षाष्टकम में। कहते हैं, न धनम न जनम न सुंदरीम न कवितम वा जगदीश कामे मम जन्मनि जन्मनीश्वरी भवता, भवता भक्ति अहेतु की त्वयि। न धनम न जन्म, न मुझे भगवान न मुझे धन का धन संग्रह करने की आ, कामना है, न धनम न जन्म, न कवि, न किसी तरह का सुंदर कविता का संकलन करना है, न किसी सुंदर स्त्री का साथ का रमन करना है, न मुझे किसी अनुयायियों का कामना करना है। ठीक है, तो तुम मुझे क्या कामना करना है कि मैं आपका जन्म जन्मांतर तक आपकी अहेतु की कृपा के अभिलाषी। तो यही सन्यासी है। सन्यासी का अर्थ भगवान यहाँ ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अपने कर्म फल से आसक्त होना और सारे जो अपने कर्म फल हैं वो भगवान की सेवा में लगाना, वही असली योगी है। तो अष्टांग योग क्या है? अष्टांग, जिस तरह अष्ट और आंग मतलब आठ, एक ही इस तरह का योग जिसमें आठ पद्धतियां हैं, अष्टांग। ठीक है, तो अष्टांग योग का मुख्य उद्देश्य क्या है आगे हम जानेंगे। अष्टांग योग का मुख्य उद्देश्य है अपने मन और इंद्रियों को नियंत्रण करना। और ये नियंत्रण कैसे करना है? इन आठ पद्धतियों से, जो इसी के कारण इसे अष्टांग बोलते हैं।
तो ये आठ अष्टांग के नियम है, ये पूरे विविध रूप में वर्णन भगवान करते हैं, जिसका जिसका पहला जो आता है वो यम आता है। ये आठ आप चक्र देख रहे हैं। यम यम का मतलब हुआ उन्हें हमें क्या करना है, यज्ञ में क्या करना है। दूसरा आता है नियम, क्या नहीं करना है। इसका मतलब ये हुआ यम का मान लीजिए कि किसी एकांतवास में, एकांत जगह में जाकर के तप करना है, यज्ञ करना है। और नियम का क्या मतलब है, क्या नहीं करना है, यानी कि भीड़ भाड़ इलाके में नहीं बैठना है। अगर अंग्रेजी में इसको कहें तो डूज और डोंट्स, ठीक है। तीसरा आता है आसन, यानी शारीरिक व्यायाम। शारीरिक व्यायाम मतलब आपको उस शारीरिक व्यायाम के द्वारा Meditation साधना। और हमारी योग की समझ जो है यही तीन जगह तक सीमित हो जाती है। क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, आ, कितने बजे उठना है, कितने बजे नहीं उठना, और क्या योग करना है। लेकिन अष्टांग योग जो है इससे कई आगे। जो चौथा हमारा आता है प्राणायाम। प्राणायाम मतलब जहाँ पे सांसों सांसों के द्वारा सांसों में नियंत्रण पाया जाता है और उस नियंत्रण के जो द्वारा जो है अपनी उम्र की वृद्धि की जाती है, ठीक है। और पांचवा आता है प्रत्याहार, जो विड्रॉल ऑफ सेंसेस जो देख रहे हैं आप, प्रत्याहार यानी अपने इंद्रिय तृप्ति से बिल्कुल आ, उसका त्याग करना, किसी एकांत में बैठना, एकांत में एकांतवास करना और अपने इंद्रिय तृप्ति से बिल्कुल विलग हो जाना, वो होता है प्रत्याहार। और धारणा, इसके बाद आता है धारणा। धारणा में क्या है कि बिल्कुल ध्यान और प्रत्याहार के बीच का है। ध्यान का अर्थ है कि बिल्कुल भगवान के परमात्मा स्वरूप को के ऊपर चित्त लगाना, अपना बिल्कुल स्मरण और ध्यान लगाना। उसके बीच का जो है वो धारणा, मतलब उसकी तैयारी, ध्यान की तैयारी, कंसंट्रेशन बताना। और सबसे अंतिम चरण है समाधि। समाधि का मतलब है उसको भगवान का अपने हृदय में साक्षात्कार हो गया है, परमात्मा स्वरूप को स्वरूप में साक्षात्कार हो गया है। तो ये जो आठ चरण हैं, ये आठ चरण बनाते हैं अष्टांग, अष्टांग योग। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और अंत में भगवान का साक्षात्कार, जिसे समाधि कहते हैं। आगे चलते हैं। तो ये कुछ वर्णन है।
यम किसे कहते हैं? यम उसे एकांत जगह में अकेले रहना चाहिए और हमेशा अपने मन को नियंत्रित करना चाहिए। ठीक है, इसे एकांतवास जो यम हम बताया कि यम मतलब एकांतवास करना है, बिल्कुल एकांत जगह चुन करके वहां पे बैठना है। दूसरा आता है नियम, यानी क्या नहीं करना है। अपने खाने, सोने, काम करने और मनोरंजन करने की आदतों को, आ, सोने, खाने, काम करने और मनोरंजन करने की उसकी आदतों में समशीतोष्णम, यानी उसको नियमित करना है। किस कि, किस समय खाना है, कितना खाना है, कितना सोना है, ठीक है, काम करने की क्या अवधि होनी चाहिए, तो ये आता है आपका नियम में। फिर आते हैं आसन। आसन में कहते हैं जमीन पर कुसा बिछाए और फिर उसे एक हिरन के खाल से कवर करें। हिरन के खाल के कवर करने का आसन न तो बहुत ऊंचा होना चाहिए और न ही नीचा होना चाहिए और पवित्र स्थान पर स्थित होना चाहिए। तो यहाँ पे एक चीज आपको बताते हैं, हिरन के खाल को कवर करना, इसका मतलब ये नहीं हमें समझना है कि हिरन का जो खाल है, हमें हिरन को मार करके, जो योगी होते हैं हिरन को मार कर मार करके फिर उसके हिरन का खाल को उपयोग में लाते हैं, ऐसा नहीं। हिरन के खाल वहाँ जंगलों में कई पाया जाता है, तो हिरन का खाल का काफी मुलायम होता है, इसलिए उसको बताया गया है यहाँ पे। किसी व्यक्ति के शरीर वो ज्यादा ना ही ऊपर होना चाहिए, उनका जो बैठने का आसन है वो ना ही ऊंचा होना चाहिए ना ही बहुत नीचा होना चाहिए, नहीं तो उसमें आपका संतुलन नहीं रहेगा। अगर नीचे बैठेगा तो कीड़े मकोड़े आपको तंग करेंगे, ऊपर बैठेगा तो संतुलन नहीं होगा। किसी व्यक्ति के शरीर, गर्दन और सिर का एक सिंग में रखना चाहिए और नाक की नोक पर लगातार घूरना चाहिए। इस प्रकार एक एक नग दबे हुए मन से, भय से रहे, पूरी तरह से यौ, यौन जीवन से मुक्त किसी को भी मेरा ध्यान करना चाहिए। तो यहाँ आसन क्या पूर्ण रूप से बता रहे हैं कि आसन में क्या करना चाहिए। ना ही ऊपर ज्यादा बैठ, आसन ना ही ऊपर लगाना चाहिए, ना ना ही नीचे लगाना चाहिए, और अपने ना ये जो नाक के नोक पर है उस पर ध्यान केंद्रित करना है, इसे आसन बोलते हैं। प्राणायाम किसे बोलते हैं? आने और जाने वाले श्वास की गति में रोकने का अभ्यास करें और इस प्रकार अंतिम रूप में ट्रांस में रहें। इसका तात्पर्य यह है कि श्वासों को नियमित करना।
सांसों को नियमित करना और आ, आ, सांसों को नियमित करने से उम्र का इनका मुख्य उद्देश्य होता है उम्र की वृद्धि करना। इंटरनेट प्रॉब्लम कर रहा है। हरे krishna, थोड़ा सा समय दीजिए, थोड़ा मेरा सिस्टम हैंग हो गया कंप्यूटर। जी। फिर बता रहे हैं प्रत्याहार क्या था, माफी चाहता हूँ थोड़ा सिस्टम में थोड़ा प्रॉब्लम था। प्रत्याहार, प्रत्याहार आता भौतिक अस्तित्व की समाप्ति, यानी अपने जितने इंद्रिय सुख हैं उसकी अस्तित्व की समाप्ति। फिर आता है धारणा, उसकी मानसिक गतिविधियों की अनु, अनुशासित करता है और पारलौकिक स्थिति हो जाती है, स्थित हो जाती है, सभी भौतिक इच्छाओं से रहित उस योग प्राप्त करने के लिए कहा जाता है। फिर वो ध्यान में, फिर वो धारणा के में जाता है, जहां वो कंसंट्रेशन जो है, वो कंसंट्रेशन का एक पहला जो स्टेप है वो लेता है। इसके बाद फिर ध्यान, ध्यान जैसे पवन रहित स्थान पर दीपक टिकता है, उसी पर उसी तरह परलौकिक व्यक्ति जिसका मन नियंत्रित रहता है वो अपने ध्यान में हमेशा स्थिर रहता है। फिर वो ध्यान में बिल्कुल ध्यान, जिस तरह दीपक का, का लौ दिखता है उसी तरह ध्यान में मग्न हो जाता है। और अंतिम चरण है समाधि, सबसे बड़ी कठिनाई के बीच स्थिर रहता है, वह वास्तव में भौतिक संपर्क से तथा सभी दुखों से वास्तविक स्वतंत्रता है। यहाँ पे ये जो अंतिम पड़ाव है अष्टांग योग का, यहाँ पे उसको भगवान का आत्म साक्षात्कार होता है, यानी भगवान का विनिमय होता है। तो क्या आप इस योग प्रणाली को आजमाने के लिए तैयार हैं? तो अब आ, हमने इतना देख लिया, आठ जो पद्धति हमने देखी, क्या ये पद्धति पॉसिबल है, क्या इस कलयुग में है, वो देखते हैं।
अच्छा, थोड़ा सा आज मेरा सिस्टम दे रहा। तो क्या ये संभव है करना? तो भगवान यहाँ पे बता रहे हैं चौंतीसवें श्लोक में, चंचल ही मन krishna प्रमाति बलवत दृढ़म तस्याम निग्रहे मन्ये वायुरेव सुदुष्कर्म। ये arjun बता रहे हैं, हे krishna, क्योंकि मन चंचल यानी अस्थिर, उच्छृंखल, हटीला तथा अत्यंत बलवान है, अतः मुझे इसे वश में करना वायु के वश में करने से भी अधिक कठिन लगता है। यानी आ, क्या हम वायु को अपने हाथ से पकड़ सकते हैं क्या? नहीं पकड़ सकते। उसी तरह यहाँ arjun, वहां यहाँ पे arjun ये बत, भगवान को बता रहे हैं जो पांच हजार साल पूर्व की बात है, उनके जो उस, उनमें एक देवी गुण है। arjun गुड़ाकेश है। गुड़ाकेश का मतलब ये उन्होंने अज्ञान रूपी नींद को हर लिया है। तो जब वो ऐसा कह रहे हैं क्या ये संभव है, तो इस कलयुग में क्या ये संभव है ये योग को करना? क्योंकि हम तो सामान्य जो साधन होते हैं, कभी-कभी हम उन साधनों की तपस्या भी करने में बहुत हमें कठिनाई होती है। तो ये तो इस तरह का अष्टांग योग इस तरह की पद्धति है कि arjun जैसे महायोद्धा, महावीर और भगवान के भक्त, वो जब वो कह रहे हैं कि नहीं, उनका चंचल ही मन krishna, यानी कि तीन चीजें जो हैं वो मन को अस्थिर करती हैं। एक तो मन काफी अस्थिर है, उच्छृंखल है यानी कि विचलित रहता है, हटीला है और बलवान है। जो तो arjun को इतनी सुविधा होने के बावजूद उसने इस पद्धति को निष्कासित कर दिया। तो कलयुग के लिए कैसे संभव है? क्या हम हमारे हमें पवित्र स्थान मिल सकता है? नहीं मिल सकता। पवित्र स्थान की अब आज के तारीख में आप तीर्थ स्थल में जाइए, बहुत ही मुश्किल है पवित्र स्थान का, इतनी भीड़ है तीर्थ स्थलों में। क्या एकांतवास कर सकते हैं? करना बहुत मुश्किल है। और सबसे मुश्किल है कि ये पद्धति के लिए क्या हमारे पास इतनी उम्र है? नहीं है। क्योंकि भागवतम में कहते हैं प्राण अल्पायुष, यानी कि हमारी जो उम्र है वो कलयुग में बहुत कम हो चुकी है। हाँ, तो सबसे सरल विधि क्या है? सबसे सरल विधि है सवय मने कृष्णा पदारविंदियो, यानी मनुष्य को चाहिए अपनी सारी इंद्रियों को पूर्णतया भगवान कृष्ण में लगाएं। यही सरल विधि है। भगवान यहाँ बता रहे हैं, जब अर्जुन ने अपना संशय बताया कि चंचल ही मना कृष्णा, मेरा मन बहुत चंचल है, कैसे मैं इस पे दृढ़ता कर सकता हूँ, तो भगवान बताते हैं असंशय असंशयम महाबाहो मुनि दुनिग्रहम दुनिग्रहम चलम अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येन च गुह्यते। भगवान अब बताएंगे कि ये संभव कैसे है। मन की दो, दो दिन तीन दिन पहले किसी प्रभु जी ने पूछा था मन को कैसे संयमित करें, तो यहाँ बता रहे हैं हम वो उस पड़ाव पे पहुंच गए जब भगवान बता रहे हैं ये मन को कैसे संयमित करें। भगवान कृष्ण ने कहा, हे महाभाव कुंती पुत्र, निसंदेह चंचल मन को वश में करना अत्यंत कठिन है, किंतु उपयुक्त अभ्यास द्वारा तथा विरक्ति द्वारा ऐसा संभव है। तो अभ्यास, दो चीज बताते हैं भगवान यहाँ पे, अभ्यास और वैराग्य। तो अभ्यास कैसे कर सकते हैं हम? निरंतर भगवान का, भगवान का भक्ति के नौ नवदा भक्ति, नौ स्टेप हैं, नौ पद्धतियां हैं जिसके द्वारा द्वारा भगवान की पद, भक्ति कर सकते हैं। वो क्या है? नवदा भक्ति में आता है श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम सख्यम आत्मनिवेदनम। तो इसमें पहला जो है श्रवण, वो सबसे प्रमुख माना जाता है। तो श्रवण, केवल श्रवण मात्र से ही हम भगवान के, भगवान को जान सकते हैं, भगवान के निकट पहुंच सकते हैं, है ना। और श्रवण के माध्यम से हम गीता, गीता का जो आप अभी कार्य कर रहे हैं, गीता का सुन रहे हैं, तो ये एक घंटे में आप जो गीता का अध्ययन कर रहे हैं, इस घं-, इस एक घंटे में और, और, और कोई का, काम आप नहीं कर रहे हैं, तो इससे क्या हुआ, आपका मन जो है वो पूर्ण रूपेण इस कार्य भगवान की सेवा में लग गया, भगवान की लीलाओं, भगवान का संवाद, भगवान की गीत सुनने में लग गया। तो आपकी जो निय-, जो इंद्रियां हैं स्वतः ही नियंत्रित हो गई, है ना। और दूसरा भगवान बता रहे हैं वैराग्य। और दूसरा क्या, अभ्यास में एक और चीज, अभ्यास जो हम सुबह जो हम अपने सेशन से पहले करते हैं, हरिनाम का जप, वो एक अभ्यास। तो दो अभ्यास बहुत ही मुख्य है, पहला तो हरिनाम का जाप, दूसरा श्रवण। और दू, दूसरा बता रहे हैं भगवान वैराग्य, कि कृष्ण के विषय में जो जितना श्रवण करेगा पदार्थ से उतनी विरक्ति होगी। जो जो जैसे आप एक घंटे अभी सुन रहे हैं तो और कोई कार्य में आप व्यस्त नहीं है, सिर्फ भगवान की वाणी सुनने में अपना सारा मन आपने लगा रखा है, तो वो स्वतः ही आपको इस एक घंटे में स्वतः ही आप वैराग्य हो गए। तो इसी तरह आप समझिए, पूरे अगर दिन हम ये इस तरह का कार्य करते हैं और भगवान को ही केंद्र मान करके सारा कार्य अपने करते हैं, तो आप स्वतः ही वैराग्य हो गए, वैराग्य में, है ना। तो यही भक्त और भौतिक जीव में यही फर्क होता है कि वो आपको देखने में दोनों एक ही लगेंगे, लेकिन वो सारे कार्य krishna के लिए कर रहा है, तो krishna के लिए कार्य करते करते स्वतः ही वैराग्य में है, क्योंकि भौतिक आसक्ति कर्म फल पे उसकी कोई आसक्ति नहीं है। मन दोस्त है या दुश्मन, तो पहले ये पढ़ लेते हैं, इसके बाद उस स्लाइड पे जाएंगे। छठे में है, बंधुरात्मना आत्मनस्तस्य येन आत्मा एव आत्मना जितः आत्मनः अस्तु शत्रुत्वे वर्तते आत्मा एव शत्रुत्वत्। यानी भगवान ये कह रहे हैं कि आ, आ, जिसने मन को जीत लिया है उसके लिए मन सर्वश्रेष्ठ मित्र है, किंतु जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए मन सबसे बड़ा शत्रु बन बना रहेगा। तो यानी आ, मन का शत्रु, अगर मन को हमने जीत लिया तो वो हमारा मित्र है, नहीं जीता तो हमारा शत्रु है। अभी मान लीजिए आपको सुबह उठना है, सुबह पाँच बजे उठना है या चार बजे चार बजे उठना है, चार बजे उठना है, या आपको कोई आपकी कोई कक्षा है या आपका कोई क्लास है छह बजे का, तो आपको लगता है आपने साढ़े पाँच बजे का अलार्म लगाया, ये साढ़े पाँच बजे उठ जाता हूँ, है ना। फिर आपने बोला, अगर आप आपका मन दुश्मन है तो बोला आप सोचेंगे कि आप दस मिनट का अलार्म और लग, छोड़ देता है, तो दस मिनट बाद का अलार्म लगाएंगे। फिर आपने सोचा कि अभी तो और पंद्रह मिनट बाकी है, क्योंकि कक्षा तो ऑनलाइन होने वाली, ठीक है, तो पंद्रह मिनट के बाद फिर हम उठते हैं। तो ऐसे करते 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 फिर आप एक समय ये निर्णय लेते हैं कि मैं रिकॉर्डिंग देख लूंगा, और वो फिर बाद में रिकॉर्डिंग भी नहीं देख पाते। तो इसी तरह मन आपका अगर नियंत्रण में नहीं है, क्योंकि मन आप पे बुद्धि पे हावी हो गया है, इसलिए मन में आप मन आपका यहाँ पे दुश्मन है। तो मन आग की तरह है, जब नियंत्रित किया जाता है तो चमत्कार हो सकता है। तो हम अगर आग की तरह है, आग को हम नियंत्रित करें तो रॉकेट बन बन सकता है, और अनियंत्रित हो गया तो तबाही भी मचा सकता है, जैसे आप चित्र के माध्यम से देख रहे हैं। तो हमें क्या करना है, मन को अपना संयम करना है, मित्र बनाना है।
arjun ने कहा, अब ये प्रश्न आता है arjun का, हे krishna, उस असफल योगी की गति क्या है जो प्रारंभ में श्रद्धा पूर्वक आत्म साक्षात्कार की विधि ग्रहण करता है, किंतु बाद में भौतिकता के कारण उससे विचलित हो जाता है और योग सिद्धि को प्राप्त नहीं कर पाता। बहुत अच्छा प्रश्न है arjun का। प्रश्न, arjun ये प्रश्न कर रहे हैं कि वैसे उन, उन योगी का क्या होता है कि जो किसी कारणवश श्रद्धा में तो दृढ़ है, लेकिन किसी कारणवश वो भौतिकता, भौतिकतावाद में बाद में फंस जाते हैं, तो इनका क्या गंतव्य होगा? तो भगवान कह रहे हैं असफल योगी पवित्र आत्मा, पवित्र आत्माओं के लोकों में अनेकानेक वर्षों तक भोग करने के बाद या तो सदाचारी पुरुष के परिवार में या धनवान के कुल में जन्म लेता है। तो इसका श्लोक है, पाप पुण्य कृताम लोकाम सुचि उषिता शाश्वते क्षमा सुचिनाम श्रीमताम गेहे योगो भ्रष्ट अभिजायते। यानी भगवान ये कह रहे हैं कि अगर आ, आ, ऐसे मन जो भक्ति करते करते जिसका पतन हो जाता है, तो या तो सूचीनाम श्रीमताम, यानी सूचीनाम किसी धनवान परिवार में जन्म होगा उसका, या किसी सदाचारी पुरुष में होगा। ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि अगर धनवान परिवार में जन्म होता है तो उसके पास वो वैभव है कि वो जीवन व्यापन के लिए उसको संघर्ष नहीं करना पड़ेगा, वो उसको भक्ति के लिए मार्ग उसके लिए आसान हो जाएगा। उसी तरह सदाचारी पुरुष के घर में जन्म लेता है तो उसकी भक्ति स्वतः, क्योंकि उस तरह का उसको संस्कार मिलेंगे कि भक्ति स्वतः ही करने में उसे आसानी होगी। और दूसरा ये कहते हैं कि जो बहुत दिन तक, ये तो पहला उन्होंने बताया कि कुछ दिन तक, एक तो काफी, फिर दूसरा ये बता रहे हैं जो बहुत दिनों तक करता है उसके लिए असफलता, अगर वो असफल हो गया तो क्या होगा, उसका कह रहे हैं अथवा यदि दीर्घ काल तक योग करने के बाद असफल रहे तो वह ऐसे योगियों के कुल में जन्म लेता है जो अति बुद्धिमान है, निश्चय ही इस संसार में ऐसा जन्म दुर्लभ है। तो ये उनके लिए कह रहे हैं जो चित्र में देख रहे हैं आप कि एक गृहस्थ जो है अपने बच्चों के साथ संकीर्तन कर रहा है, भगवान का भजन कर रहा है, कि वो अगर दीर्घ काल तक उसने भगवान की भक्ति करी है और फिर उसका पतन होता है तो उसका जो जन्म है किसी वैष्णव के परिवार में हो, होता है, ताकि भक्ति उसकी स्वतः ही तुरंत शुरू हो जाती है। जैसे हमारे आचार्य श्रील prabhupada या उनके गुरु भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, उनका जो जन्म है भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर का जन्म एक वैष्णव, उनके जो पिता थे बहुत बड़े वैष्णव आचार्य भक्ति विनोद ठाकुर, तो और श्रील prabhupada उनका भी पूरा वैष्णव घर था। तो कहने का तात्पर्य भगवान का ये है कि इन्होंने पूर्ण पूर्व जन्म में जरूर ही काफी दीर्घ काल तक इन्होंने भक्ति करी होगी, तभी ऐसा परिवार मिला।
तो अब निष्कर्ष आता है कि सबसे बड़ा योगी कौन है। भगवान यहाँ पे तीन चीजों तीन चीजें बता दिए। तीसरे अध्याय से कर्म योग बताया, फिर ज्ञान योग बताया, अब ध्यान योग, अष्टांग योग के बारे में पूरा विस्तृत वर्णन करा। अब ये बताएंगे अपना निष्कर्ष उनका क्या है। ये पहले करते हैं निष्कर्ष। भगवान देते हैं, योगी नाम अपि सर्वेषां मद्गतेरंतरात्मनां श्रद्धावान भजते यो मां सह मे युक्तमो मत। और समस्त योगियों में से जो योग योगी अत्यंत श्रद्धा पूर्वक मेरे परायण है, अपने अंतकरण में मेरे विषय में सोचता है और मेरे दिव्य प्रेम में भक्ति करता है, वह योग में मुझसे परम अनंत रूप अंतरंग रूप में युक्त रहता है और सबों में सर्वोच्च है। यही मेरा मत है। तो इसमें दो तीन चीजें बहुत मुख्य हैं। योगी नाम अपि सर्वेषां, यानी सभी योगियों में मत गतिर अंतरात्मना, यानी कि जो मेरे परायण है, मेरे मत गतिर अंतरात्मा मेरे विषय में सदैव चिंतन करता है। श्रद्धावान भजते, यानी श्रद्धा पूर्वक मुझे भजता है। अब ये भजते जो शब्द है बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये सिर्फ भगवान के लिए प्रयोग होता है। भजते और पूजन, एक तो होता है पूजा। prabhupada जी अपने परपट में बताते हैं, तात्पर्य में बताते हैं कि भजते और पूजा में क्या अंतर है। हम पूजा जो है भगवान के लिए नहीं यूज उपयोग करते हैं, भजते यूज करते हैं। भजते का म, मतलब होता है कि भक्ति पूर्वक सेवा, है ना। तो श्रद्धावान भजते यो माम सह में युक्तमो मतो, यही मेरा मत है जो श्रद्धा पूर्वक मेरी मेरी सेवा करता है। तो ये भगवान ने अपना निष्कर्ष दे दिया। योगी नाम अपि सर्वेषा मद गतिरंतरात्मनाम श्रद्धावान भजते यो माम सह मे युक्तमो मत। तो अब ये ये, ये पड़ाव देख लेते हैं क्यों ऐसा भगवान ने कहा। तो चार पद्धति, तीन पद्धतियां हमने देखी, कर्म योग, ज्ञान योग, अष्टांग योग और भक्ति योग। तो ये जितने भी योग हैं अंत में भक्ति योग के ही समावेश होते हैं, है ना। क्योंकि कर्म योग एक कर्म योग में भक्त अपना कर्म के फल को त्याग करके भगवान की सेवा करता है, और वो जब ज्ञान के स्तर पे जाता है फिर वो ज्ञान अर्जित करता है और ज्ञान के द्वारा भगवान को, भगवान की सेवा करता है। और उसके बाद अष्टांग योग, तो अष्टांग योग में हमने देखा कि अंत में अंत अं, अंतिम पड़ाव है क्या, भगवान से तदाकार होना यानी समाधि।
और इससे अगर उससे ऊपर चला गया तो भक्ति योग आता है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि मान लीजिए आपने सौ रुपया का आपके पास एक नोट है, सौ रुपया में दस रुपए के भी समावेश है, बीस रुपए का भी समावेश है, पचास रुपए का भी समावेश है और सौ रुपया भी। तो भक्ति योग में इन सब योगों का समावेश है। तो भक्ति योग ही परिणति है इन सब योगों की। एक व्यक्ति जो आध्यात्मिक रूप से जिज्ञासु है वो सबसे बुनियादी प्रकार की सेवा में शुरू होता है जो कर्म योग है। जो कर्म वो अपना भगवान का पूजन, भगवान का लिए आरती करता है, प्रसादम भगवान को भोग अर्पित करता है, भगवान के लिए झाड़ू लगाता है मंदिरों में। तो अपनी क्षमता के अनुसार वह प्रभु के लिए काम करता है, भगवान के लिए फूल चढ़ाना, मंदिर की सफाई करना, दान और आदि करना। इसका अभ्यास करते हुए वह कई ज्ञानियों से मिलता है और ज्ञान योग में ज्ञान में जुड़ जाता है। पहले तो वो भगवान की सेवा करना शुरू करता है, सबसे प्रथम चरण जो है, है ना, वो मंदिर साफ करता है। इसके बाद वो ज्ञान जब उसे ज्ञात होता है कि ज्ञा, फिर ज्ञान लेना शुरू करता है और भगवान को और जानना, ज्ञान के द्वारा भगवान को जानता है। और फिर वह धीरे धीरे यह समझने लगता है कि वह शरीर नहीं, परमात्मा उसके हृदय में रहता है और वह इस बात को महसूस करना चाहता है। वह krishna के समक्ष समर्पण कर देता है और भक्त बन जाता है और सबसे उच्च योग साधना में शामिल होता है और वह है भक्ति योग। तो अन सभी योगों का परिणति है भक्ति योग, यही भगवान ने अपना अंतिम निर्णय दिया है। भक्ति योग को बुद्धि भी योग भी कहा जाता है और जो क्योंकि यह सभी योगों के आ, यो, सभी योगों में सबसे चतुर है, क्योंकि अन्य लोगों की सीमाएं हैं, इसका कोई भी सीमाएं नहीं है। अब क्यों ऐसा कह रहे हैं? क्योंकि हमने कई ऐसे उदाहरण देखे हैं कि आ, महान योगी अपना योग के द्वारा असफल हुआ है। विश्वामित्र का बहुत जीवंत उदाहरण है। तो योग में भी आ, इस तरह के योग में क्योंकि कर्म करने की इच्छा बनी रहती है, तो उसमें कभी भी पतन होने का पतन हो सकता है, किंतु भक्ति योग में ऐसा कभी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि उस वो कर्म कर रहा है किंतु और कर्म वो सारे फल भगवान को सेवा में लगा रहा है। तो prabhupada जी कह रहे हैं भक्ति योग समस्त योगों की परिणति है, यानी परिणति का मतलब है कि आ, मूल है, इसी योग में सारे समावेश। अन्य योग तो भक्ति योग के भक्ति तक पहुंचने का एक साधन मात्र है। तो हमने ये पिछले देखा कि एक व्यक्ति कर्म योग करता है, कर्म के द्वारा फिर ज्ञान अर्जित करता है, ज्ञान के बाद वो ध्यान में जाता है जहाँ पे वो समाधि स्वरूप होता है। इसके बाद फिर वो उससे परे यानी भगवान का साक्षात्कार करता है। योग की वास्तविक अर्थ भक्ति योग है। अन्य सारे योग भक्ति योग रूपी गंतव्य की दिशा में अग्रसर होते हैं। कर्म योग से लेकर भक्ति योग तक का लंबा रास्ता आत्म साक्षात्कार तक का जाता है। निष्काम कर्म योग, कर्म योग इस रास्ते का आरंभ है। कोई बिरला भाग्यशाली ही वैदिक विधान के अनुसार भक्ति योग के पथ को स्वीकार करके krishna भावना भावित हो पाता है। म, म, भगवान आगे बताएंगे, मनुष्य नाम सहस्त्रेषु कश्चित् यतति सिद्ध है। कोई बिरला ही भगवान की krishna भावना भावित के स्वीकार कर पाता है। शुरू में हमारे यहाँ कितने लोग आते हैं, फिर धीरे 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 जब आ, इस ज्ञान में उनको इंटरेस्ट नहीं रहता तो छोड़ते चले जाते हैं। इसलिए भगवान ने भी इसमें कहा है, आगे जाएंगे तो पढ़ेंगे, मनुष्य नाम सहस्त्रेषु सहस्त्रेषु कश्चित् यतति सिद्ध है। आदर्श योगी श्याम सुंदर krishna पर अपना ध्यान एकाग्र करता है। उनके अंगों को प्रदीप आ, करने वाली उनकी ज्योति ब्रह्म ज्योति कहलाती है। वे ना राम, नरसिंह, वराह तथा शिव भगवान krishna जैसे विभिन्न रूपों में अवतरित हैं। वे सामान्य व्यक्ति की भांति माता यशोदा के पुत्र रूप में जन्म ग्रहण करते हैं और krishna, गोविंद तथा वासुदेव के नाम से जाने जाते हैं। वे पूर्ण बालक, पूर्ण पति, पूर्ण सखा तथा पूर्ण स्वामी हैं और वे समस्त ऐश्वर्य तथा दिव्य गुण से ओतप्रोत हैं। जो श्री भगवान के इन गुणों से पूर्णतया अभिज्ञ रहता है वो सर्वोच्च योगी कहलाता है। योगी का की यह सर्वोच्च दशा केवल भक्ति योग से ही प्राप्त की जा सकती है, जिसकी पुष्टि vedic साहित्य से होती है। तो योगी नाम अपि सर्वेषां मद्गतरंतरात्मना श्रद्धावान भजते योमाम सह मे युक्तमो मत। भगवान ने अपना अंतिम मत दे दिया कि सभी योगियों में सर्वश्रेष्ठ वो योगी है जो सदा मेरा श्रद्धावान भजते योमाम, मेरा श्रद्धा पूर्वक मुझे भजता है, यानी मेरी भक्ति पूर्वक मेरी सेवा करता है। तो ये आ, योग की पद्धति जो है हमारा अध्याय आ, समाप्त होता है। पर अभी मतलब हमारा आ, योग की जो तीन योग है, कर्म योग, भक्ति योग और ज्ञान योग। जो हमारा पहला छह अध्याय है वो कर्म योग है, वो यहाँ यहाँ तक समाप्त होता है। और यहाँ के आगे कल से हम बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय आने वाला है, सातवां अध्याय। सातवां से लेकर के बारहवां अध्याय तक भक्ति योग है, जो कि prabhupada जी बताते हैं कि अगर आप दो बिस, बिस्किट में जो क्रीम लगा रहता है तो ऊपर का जो है वो कर्म योग है, नीचे का ज्ञान है, और बीच का जो क्रीम है वो भक्ति योग है। तो सात से लेकर के बारह तक वही क्रीम है, वही गीता का गीता का सबसे महत्वपूर्ण अध्याय है वो सात से बारह। वो कल से हम करेंगे, तो जरूर जुड़े रहिएगा।
अब ये आ, हमारे लिए इस युग में आ, किस तरह का यज्ञ का और किस तरह का prabhupada जी बताते हैं। तो सतयुग सतयुग जो हमने पहले चौथे अध्याय में पढ़ा था, सतयुग सबसे पहला आता है कलयुग, फिर द्वापर, फिर त्रेता, फिर सतयुग। तो कलयुग का कुल है चार लाख बत्तीस साल। तो हर युग का एक युग धर्म होता है। तो सतयुग में भगवान का, भगवान विष्णु का ध्यान करना, जो सतयुग में लोगों की उम्र बहुत बड़ी होती थी, हजार हजार वर्ष जीते थे, है ना। तो भगवान को, भगवान विष्णु का ध्यान करना, वो वहाँ उस समय का युग धर्म था। त्रेता युग में ये धर्म बलिदान के रूप में महंगा बहुत यज्ञ करना त्रेता युग का युग धर्म था, जहाँ पे महंगे सेक्रीफाइसेस होते हैं, सेक्रीफाइसेस होती थी। और तीसरा आता था द्वापर में। द्वापर का युग धर्म क्या था? भगवान पूजा अर्चन, अनुष्ठान करना, पूजा करना, ये था द्वापर का। कलयुग में, कलयुग में यही भगवान का नाम लेना ही, जो जो फल युग धर्म, युग का धर्म का मतलब ये होता है कि उस युग का क्या धर्म है। तो जो धर्म इन सबों में जो फल की प्राप्ति होती है, वही कह रहे हैं भगवान कि ये कलयुग है, उसका युग धर्म है प्रभु का पवित्र नामों का जप। तो एक चैतन्य चरितामृत में बहुत अच्छा ये आता है, कलि युगे युगे धर्म नामेर प्रचारा, तथि लागे पिता वर्ण चैतन्य अवतारा। कलयुग का युग धर्म भगवान का नाम प्रचार ही है। और इस नाम को प्रचार करने के लिए कौन आए थे? पीत वस्त्र में पहने हुए भगवान महाप्रभु चैतन्य। कल युगे युगे धर्म नामेरे प्रचारा, तथि लागे पीता वर्ण चैतन्य अवतारा। तो प्रभु ये आ, आ, आगे हमें भागवतम में बताते हैं, ये पहले पढ़ लेते फिर भागवतम भी बताऊंगा आपको। न, नारायण संहिता में क्या कहते हैं? नारायण संहिता में कहते हैं हरि नाम के लिए, कलयुग में लोगों को केवल परमेश्वर के पवित्र नामों का जप करना चाहिए। यानी द्वापरे जनारे विष्णु पंचरात्रे तू केवल कलौ तू नाम मात्रेना पूज्यते भगवान हरि। यानी द्वापर में सिर्फ भगवान को पंचरात विधि के द्वारा पूजने का विधि था युग धर्म, किंतु कलयुग में लोगों को केवल परमेश्वर का पवित्र नामों का जप ही करना चाहिए। एक और शास्त्र का वर्णन आता है जहाँ पे कली संतान करके एक शास्त्र जहाँ पे हरि नाम के बारे में कहते हैं, इति षोडशकम नामनम कली कल्मषनाशनम नत पर्यतो पराय सर्व वेदेषु दृश्यते। यानी हरे हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, ये इति षोडशकम सोलह शब्दों का है। आप गणना करेंगे तो सोलह शब्द आता है। इति षोडशकम नाम नाम कल ये जो नाम है हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे, ये कली का कलमश का नाश करता है। न तो परतो पराय सर्व वेदेषु दृश्यते, ये सभी वेदों का सार है कि ये जो हरे कृष्ण महामंत्र है ये कली का नाशनम है, कली का कलमश का नाशनम है। तो ये जो हमने बताया इति सुदशकम नाम नाम कली कलमश नाशनम न प्रतोपराय सर्व वेदेषु दृश्यते, यानी हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। तो ये एक श्रीमद् भागवतम में आता है जहाँ पे नमी नमी के नमी ऋषि मुनि कहते हैं, नैमिषारण्य के ऋषि मुनि कहते हैं कि मेरे प्यारे राजा, हालांकि कलयुग दोषों से भरा है, प्रायण अल्पायुष, भागवतम में बताते हैं प्राय प्रायण अल्पायुष सभ्य कलास्मयन युग जना मंद सुमन मतयो मंद भाग्य ही उपद्रियता। प्रायण अल्पायुष यानी उम्र कम हो जाती, सब सभ्य कलाविस्मीन यानी हम झगड़ालू हैं, मंद यानी आलसी हैं, सुमन मतयो यानी हमारे दिशाहीन है, कोई डायरेक्शन नहीं है, मंद भाग्य हमारा किस्मत भी तेज नहीं है। तो यहाँ पे ये बता रहे इतने कलश कलमश होने के बाद भी मेरे प्यारा राजा, हालांकि कलयुग दोषों से भरा है, फिर भी इस युग के बारे में एक अच्छी गुणवत्ता है, यह है कि हरे मंत्र का जाप करने से व्यक्ति भौतिक बंधन से मुक्त हो जाता है और आध्यात्मिक में पदोन्नत हो सकता है। तो सिर्फ भगवान का हरि नाम करने से ही आपको वो सारी आ, आ, सारी आपको वो अच्छाइयां मिलेंगी जो द्वापर में भगवान का पूजन से मिलता था, जो त्रेता में यज्ञों से मिलता था, या फिर ध्यान ध्यान द्वारा सतयुग में जो किया जाता था। तो वो सारे गुण और सारी आपको वो हरि नाम से इस कलयुग में मिलेगा। तो यहाँ पे बता रहे हैं दसवें अध्याय में भी ये बताएं, यज्ञ नाम जप यज्ञो यज्ञो अस्मि, यानी बलिदानों में भगवान स्वयं बताते हैं कि बलिदानों में मैं पवित्र नाम का जप हूँ। तो समस्त यज्ञों में पवित्र नाम का जप भगवान खुद ही स्वयं को ही बता रहे। तो हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, इस महामंत्र का जाप शुरू करने से पहला पहले पंच तत्व मंत्र का जप करना चाहिए, जो मैंने आपको बताया पंच तत्व का मंत्र क्या है। जय श्री कृष्ण चैतन्य, जो बीच में है वो भगवान चैतन्य है। प्रभु नित्यानंदा, और भगवान के जो दाहिने साइड है ये नित्यानंद है, यानी हमारे बाएं ये नित्यानंद प्रभु हैं, और उनके बाएं श्री अद्वैत, और भगवान के दाहिने हैं श्री, भगवान के बाएं हैं गदाधर पंडित, और उनके दाएं हैं श्रीवास, ठीक है। और गौर भक्त वृंदा जितने भक्त हैं उनको कहते हैं। तो जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास आदि गौर भक्ति वृंदा, क्योंकि महाप्रभु ने ही इस संकीर्तन आंदोलन को अग्रसर किया, उस उन्होंने ही शुरुआत करी, और prabhupada जी के माध्यम से हम अभी इसका पूरे विश्व भर में प्रचार प्रसार कर रहे हैं। तो किस तरह डूज क्या है, क्या किस तरह का चैंटिंग होना चाहिए, चैंटिंग के लिए क्या है, थोड़ा जोर से जप करें, मंत्र सुनने के लिए पर्याप्त जोर से, जोर जोर से जप करना क्यों है, दो तरीके से जप कर सकते हैं। एक तो कर सकते हैं अपने मन मन में कर सकते हैं, जिसमें आपको कुछ भी सुनाई नहीं पड़ रहा है, लेकिन जोर से जप करने के लिए क्यों बोलते हैं शास्त्रों में, इसीलिए बोलते हैं कि एक तो आपके नाम हरि नाम से और भी कितने जीव हैं उनका उद्धार हो जाता है, और दूसरा आपके कीड़े मकोड़े आसपास जितने हैं उन पेड़ पौधे सबका उद्धार हो जाता है उसको सुनने से, और दूसरा आपकी सारी इंद्रियां अगर आप अपने मन में कर रहे हैं तो आपकी जीवा, आपकी जीवा लेकिन आपका जो वॉइस है वो नहीं आ रहा है, तो आपका कान भी उसमें नहीं सुन रहा है। तो जब आप जोर से जप करेंगे तो सारी इंद्रियां जो है आपकी वो उसमें मग्न हो जाएंगी, आपका कान भी उसको सुनेगा, आपकी जीवा भी उच्चारण करेगी, आपका ध्यान भी उसमें, मन भी उसमें लगेगा, तो सारी इंद्रियां जो हैं वो आपकी स्वतः उसमें लग जाएंगी। इसलिए जोर से जप करने की विधि बताई जाती।
प्रत्येक नाम का अलग अलग उच्चारण करें। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे, ऐसे उच्चारण का ये नहीं कि हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे राम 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 हरे, ऐसे नहीं। सो हर एक जो शब्द है उसका क्लिष्ट निकलना चाहिए ताकि आप सुन सकें। सम्मान, भक्ति और एकाग्रता के साथ जप करें, एकदम एकाग्र, एक माला करिए, पूरा एकाग्र के साथ कीजिए। हर शब्द को अपने कानों से सुनिए और जोर से बोलिए ताकि आपका हर एक इंद्रिय जो है वो उस उस जप में मग्न रहे। इसी के साथ ये अध्याय हमारा समापन समाप्त होता है और कल से हम भक्ति योग शुरू करेंगे सातवां अध्याय से। बहुत ही रोचक होने वाला है, आप लोग सारे लोग आइएगा और दस मिनट पहले एक ज्वाइन कीजिए ताकि जप भी कर सकें। हरे कृष्णा। मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। किसी का कोई प्रश्न हो तो बताएं। डॉक्टर गुप्ता, सुनील गुप्ता प्रभु जी हैं क्या? डॉक्टर सुनील गुप्ता प्रभु जी नहीं हैं। हरे कृष्णा। किसी का कोई प्रश्न आप चैट में भी कर सकते हैं, आप हैंड रेज कर सकते हैं। आप लोग सारे लोग क्विज कर पा रहे हैं? क्विज करिए, जरूर करिए। क्विज करने में कोई भी समस्या आ रही है उसे बताइए, उसको समाधान करेंगे। हरे कृष्णा। कोई प्रश्न नहीं दिख रहा है आज। हिमांशु विनय गुप्ता जी कह रहे हैं, जय श्री राधे कृष्ण प्रभु जी, क्या आप जपमाला और गले में धारण किए हुए माला अलग अलग है? जी प्रभु जी, ये तो तुलसी इसको कंठी माला बोलते हैं और ये जो है ये जो है ये जपमाला है, है? तो इसे जपमाला, ये ये 108 का माला होता है, ठीक है। और ये सुमेरु मोती कहते हैं इसे। ये 108 का जप इससे करते हैं और ये कंठी माला होता है। और क्या प्रश्न है? हरे कृष्ण प्रभु, क्या?
परिणीत प्रभु जी कह रहे हैं हरे कृष्णा प्रभु जी, क्या डियर का चमड़ा यूज करना इंद्रियों की तृप्ति नहीं है? बिल्कुल है प्रभु जी, इसीलिए मैंने कहा कि इंद्रियों का आ, आ, उसको जो भी हिरण है, हिरण को मार करके नहीं किया जाता था, क्योंकि वहां जंगल में पाए जाते थे, आ, हिरण मरे होते थे, तो उनका ये प्रयोग किया जाता था। इसीलिए तो arjun ने तो बोला चंचल ही माने कृष्णा, वो तो उस, उसने उन्होंने तो बता दिया कि ये योग पद्धति इस कलयुग में करना बहुत ही मुश्किल है। तो arjun जब इतना दिव्य पुरुष था, उसने जब इसको निष्कासित कर दिया, क्योंकि इसको करना आज के जंगल में कौन कैसे जा सकते हैं हम अपने गृहस्थ जीवन को छोड़ के, या कोई किसी भी परिस्थिति में जाना बहुत ही कठिन है। जब arjun जैसा देवी पुरुष ने इसको निष्कासित कर दिया, तो भगवान ने तो बोल दिया कि सबसे उच्चतम योगी है, उच्चतम योग है भक्ति योग, है ना। जय श्री कृष्ण प्रभु जी। और, और किसी का प्रभु, आज थोड़ा इंटरनेट का कनेक्शन का इशू है। हिमांशु प्रभु जी कह रहे हैं certificate के लिए आंसर कैसे करेंगे? खुशी माता जी थोड़ा इनका गाइड कीजिए कि certificate के लिए आंसर कैसे करेंगे, मेरा नहीं हो रहा है। इनको देखिए आदित्य प्रभु जी बता रहे हैं क्विज करिए, क्विज के बिना आप नहीं कर, डिस्कनेक्ट हो जाने के वजह से आंसर नहीं जाने पाए, दोबारा प्रयास करना पड़ेगा माता जी। खुशी माता जी जी कहाँ से करना है थोड़ा इनको गाइड कीजिए हिमांशु प्रभु जी को।
ओके प्रभु जी, आप नंबर सेंड कर देना।